हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करें कैसे आप Angel one के अंदर currency trading में ऑप्शन लोट को कैसे बाय करेंगे। जब आप ऑप्शन लोट को बाय करेंगे तो कैसे आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा, कैसे आप उसको सिलेक्ट करेंगे, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट आपको बाय करना है, कैसे आप स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करेंगे, मार्जिन कितना अवेलेबल होगा डिलीवरी के अंदर, इंट्राडे के अंदर। तो आप आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे related to option trading in currency. तो आप वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपको currency के अंदर ट्रेडिंग करनी है तो यहाँ पे डालेंगे, आप चार currency में ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता है कि आप लीगली वे से चार में यूएसडी, जीबीपी, वाईयूआर और जेबीपीवाई। इसकी कंप्लीट वीडियो कैसे आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं, आप चैनल पे जाके ज़रूर प्लेलिस्ट में आप इसको वॉच कर सकते हैं। आज हम एग्जांपल के लिए यूएसडी को सर्च करेंगे, इसमें आप कैसे option trading कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे यूएसडी डालते हैं, यूएसडी आईएनआर, तो आपके पास सबसे पहले ये इसके Lot Size ओपन हो जाएंगे। आपको option trading करनी है तो आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ आपके आप एक्सपायरी होगी, पुट ऑप्शन होगा, कॉल ऑप्शन होगा। तो आप पे एग्जाम्पल के लिए हम सिलेक्ट करते हैं कि यहाँ पे अभी इसका प्राइस 81 पॉइंट समथिंग चला हुआ है, तो आप यहाँ का नियर बाय यहाँ के एट the money या फिर इन the money को सिलेक्ट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पे 81.500 जो है कॉल ऑप्शन बाय करना है, तो आप इसको सिलेक्ट करेंगे। इसकी एक्सपायरी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि 14 जून, 14 जुलाई को ये एक्सपायरी है इसकी। स्ट्राइक कॉल ऑप्शन, ये इसका स्ट्राइक प्राइस है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इसका ये जो प्राइस आ जाएगा, बट ये देखो यहाँ पे शो इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आपने बिल्कुल डाउन साइड का ये प्राइस बाय करा। अब इसको आप थोड़ा सा डाउन साइड में जाएंगे, यहाँ पे 83 का सिलेक्ट करते हैं मान लो एग्जांपल के लिए, तो इसका प्राइस आपके सामने शो हो जाएगा। देखो इसका प्राइस अभी ये चला हुआ है। तो एग्जाम्पल के लिए हम इसको सिलेक्ट करते हैं। जब आप इसको बाय करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना बाय के ऑप्शन पे, जब आप बाय के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये प्राइस ओपन हो जाएगा। option trading, ये option trading है, फ्यूचर ट्रेडिंग अलग चीज़ है currency के अंदर, आप उसकी वीडियोज भी ज़रूरत है प्लेलिस्ट में वॉच कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपके पास क्या होगा, यहाँ पे दो तरीके आप बाय कर सकते हैं, कैरी फॉरवर्ड, इंट्राडे। आपको पता है कि इंट्राडे में सेम डे स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा। कैरी फॉरवर्ड के अंदर आप इसको मैक्सिमम 14 जून तक आप इसको होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ लोट्स होंगे, आप एक लोट्स को बाय करेंगे तो मतलब आप 1000 क्वांटिटी आपको मिनिमम बाय करनी पड़ेगी। मार्जिन की बात करें जिसमें कोई मार्जिन अवेलेबल नहीं होगा, चाहे इंट्राडे हो या फिर डिलीवरी हो। option trading में कोई मार्जिन अवेलेबल नहीं होता, चाहे आप कमोडिटी के अंदर करें, चाहे आप currency के अंदर करें, चाहे निफ्टी करें या बैंक निफ्टी करें। option trading में कोई भी मार्जिन अवेलेबल नहीं होता इंट्राडे और कैरी फॉरवर्ड पोजीशंस के अंदर।
तो आपको मिनिमम एक लोट्स बाय करना पड़ेगा, मैक्सिमम जितना आपका फंड है उससे आप बाय कर सकते हैं। यहाँ पे दो तरह के ऑर्डर्स होंगे, लिमिट एंड मार्केट। मार्केट पे क्लिक करेंगे, प्लेस बाय ऑर्डर करेंगे तो जो इन ट्रेडिंग मतलब कि लाइव मार्केट में जो प्राइस चल रहा होगा, यहाँ पे अभी क्लोजिंग मार्केट है तो आपका वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, क्योंकि आपने मार्केट रेट पे जो भी आप पोजीशन क्रिएट करते हो वो ऑन स्पॉट एग्जीक्यूट हो जाती है। अगर लिमिट पे क्लिक करके आप इसको बाय करते हैं तो यहाँ पे मैनुअली प्राइस आप यहाँ पे डाल सकते हैं। आप इस किस रेट पे इसको बाय करना चाहते हैं तो मैनुअली प्राइस यहाँ पे डालेंगे, प्लेस बाय ऑर्डर करेंगे तो आपका ये ऑर्डर फिर पेंडिंग पोजीशन में चला जाएगा, क्योंकि जब तक जो मैनुअली प्राइस आपने डाला है वो प्राइस नहीं आएगा, आपका ऑर्डर पेंडिंग रहेगा। मैक्सिमम वन दिन सॉरी वन डे की वैलिडिटी होगी, उस तक प्राइस आ जाता तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, वरना ये आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। अगेन फिर आपको न्यू ऑर्डर फ्रेश पुट करना पड़ेगा। इस तरह आप यहाँ पे नॉर्मल वे से ट्रेडिंग कर सकते हैं यूएसडी अंदर option trading में। यहाँ पे आपके पास जो ये स्ट्राइक प्राइस होंगे, स्ट्राइक प्राइस के बाद एक्सपायरी फोर्टीन जुलाई जून होगी और call option put option C या पी का आपको पता है। जब मार्केट मूवमेंट अप साइड होगा तो आप कॉल ऑप्शन बाय करते हैं जिससे कि आपका प्रॉफिट हो। अगर आपको मार्केट साइड डाउन मूवमेंट हो तो आप पुट ऑप्शन को बाय करते हैं जिससे आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो। आपको कोई कन्फ्यूजन है आप चैनल पे जाकर कमेंट कर सकते हैं। रिलेटेड टू ज़ेरोधा के अंदर वीडियोस देखनी आपको प्ले लिस्ट आपको मिल जाएगी। Thank you so much.